Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्टॉक्स के बारे में, जिसको कल हम लोग इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए देखेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा और साथ ही साथ लेवल्स को भी नोट डाउन करते चलिएगा। तो चलिए हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है टाटा स्टील। टाटा स्टील आज के लिए भी हम लोगों ने यहाँ पे आपको एनालिसिस करके रखा था, हम लोग बाई करने वाले थे। गैप डाउन ओपन हुआ, गैप डाउन ओपन होने के बाद आपको एक अच्छा मोमेंटम आया और उसके बाद स्टॉक ने आज आपको काफ़ी अच्छा एक बुल रन दिया है और यहाँ पे काफ़ी अच्छा आज प्रॉफिट भी हुआ है। अब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में भी हम लोग इस स्टॉक को ट्रेड करने के लिए देखेंगे। अगर ये two one two two five के ऊपर स्टॉक निकलता है तो फिर हम लोग इसको बाई करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा वन टू वन फोर का, तो इलेवन रुपीज़ का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट जो है आपका वन टू थ्री एट और वन टू फाइव जीरो दो टारगेट रहेगा। सेकेंड स्टॉक है आपको D L F। D L F भी आज हम लोगों ने यहाँ पे बाई करने के लिए रखा था, लेकिन स्टॉक में ज़्यादा बड़ा मोमेंटम आज हुआ नहीं। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हम लोग फिर इसको बाई करने के लिए देखेंगे। अगर स्टॉक यहाँ पे थ्री फिफ्टी टू के ऊपर निकलता है तो फिर हम लोग इसको बाई करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा थ्री फोर्टी एट का, टारगेट जो है आपको थ्री फिफ्टी सेवन और थ्री सिक्सटी वन दो टारगेट रहेंगे। थर्ड स्टॉक है टी सी एस। टी सी एस यहाँ पे आज हम लोगों ने इस स्टॉक को भी बाई करने के लिए रखा था। अगर आ, आप लोगों ने एनालिसिस वीडियो देखा होगा तो याद होगा हम लोग यहाँ पे आपको इस हाई के ऊपर बाई करने वाले थे। गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद स्टॉक ने एक अच्छा रिकवरी दिखाया और लास्ट में आपको फिर से एक रेंज में ट्रेड करने के बाद ब्रेकआउट दिया और वहीं पे आपको रिटेस्ट होके क्लोज हुआ है। अगर ये स्टॉक कल थ्री फाइव सिक्स थ्री के ऊपर निकलता है तो फिर हम लोग इस स्टॉक को भी बाई करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस आपका रहेगा थ्री फाइव फोर जीरो का, टारगेट आपका thirty six hundred three six two zero दो टारगेट रहेंगे। और फोर्थ स्टॉक है टाइटन। टाइटन के अगर डेली चार्ट में देखेंगे तो एक बहुत ही अच्छा जो है कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो कंसोलिडेशन के बाद एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है, तो नेक्स्ट डे आपको मोमेंटम यहाँ पे कैरी आउट हो सकता है। सेकेंड हाफ में आपको ये ब्रेकआउट हुआ है, इसलिए और ज़्यादा मोमेंटम कैरी होने का चांस है। फिर भी हम लोग इस स्टॉक को दो वे में ट्रेड कर सकते हैं। अगर यहाँ पे मोमेंटम कैरी आउट होता है तो आज का हाई ब्रेक होते ही टू फाइव सिक्स थ्री ब्रेक होते ही हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। स्टॉप लॉस इस केस में आपका रहेगा टू फाइव फाइव जीरो का, टारगेट जो है वो आपका two five seven five, two five nine zero दो टारगेट रहेंगे। इन केस अगर स्टॉक पुल बैक लेता है तो फिर आपको two five two five, two five three zero तक पुल बैक ले सकता है। वहाँ पे फिर हम लोग यहाँ पे बाई करने के लिए देख सकते हैं। स्टॉप लॉस यहाँ पे भी आपको टेन टू फिफ्टीन पॉइंट का रहेगा, टारगेट जो है twenty two twenty five point का रहेगा। और लास्ट स्टॉक है बालकृष्णा इंडस्ट्री। बालकृष्णा इंडस्ट्री में भी डेली चार्ट में आपको एक अच्छा यहाँ पे आपको फिर से बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है, क्योंकि स्टॉक ने एक लंबे फॉल के बाद यहाँ पे आपको ग्रीन कैंडल बनाया है और बुलिश इंगल्फिंग कैंडल यहाँ पे आपको बना है। तो इसलिए आपको नेक्स्ट डे यहाँ पे भी एक मोमेंटम कैरी आउट हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पे भी बाई करने के लिए ही देखेंगे। ये रेंज जैसे ही ब्रेक होता है, लास्ट के सेकेंड हाफ में एक अच्छा रेंज बनाया है, तो रेंज जैसे ही ब्रेक होता है 1830 के ऊपर स्टॉक जैसे ही निकलता है, हम लोग इस स्टॉक को भी बाई करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा 1813 का, टारगेट आपका यहाँ पे 1850, 1860 दो टारगेट रहेंगे। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट डाउन कर लिया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।